असलाम अलेकुम फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल आज हम बनाने जा रहे हैं मतन विर्यानी और अगर मेरी वीडियो आपको अच्छे लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें जिसी की आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें तो हम अखनी करेंगे और इसे के लिए मैंने लेया हैं और इसको मैंने अच्छे से साफ कर ल्या हैं और इसी साफ कर लिया हैनन ममें रिजो आपकिते मशाले जालना का इंicians सब्सक्राइं के बाद मैं यहां पर कौरियंडर और सन्फ लिया और इसको आपको एक नौट बना लेनивать और इसको हमें अपशन और हमें अपनी अखनी इसमें डालना है जिसे कि जो हमारी coriander swamp की जो खुश्बू है जो वो सब हमारी जो अक्री में mix हो जाए और इसी के साथ मैंने आपर salt डाला है आप cast के according salt डाल सकते हैं और ये मैंने कुछ मसाले लिये हैं जिसमें हमारे black, green, cardamom, black paper, zira, dal, chini, etc. जीरा ये सब मैंने लिया है और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे लगभग, two bowl, water और आप चाहे ना तो इसको pressure cooker में भी आप इसको बना सकते हैं बहुत ही जल्दी आपकी बन कर तयार होगी लेकिन आज हम एक ही बरतन में हम अपने बिर्यानी बनाएंगे चलिए तो हम पहले अकनी ready कर लेते हैं एदे की friends कुछ देर बाद हमाई जो अकनी है इस तरह थोड़ा कुखोने लगी है और हमारे के त्यार हो रहे है इधर मैंने यह rice लिया है टू बाउल इनको कच्छा बासमती rice बोलते हैं और हमें इनको केवल 15 मिनट अच्छे से दोकर wash करके जिसे की स्टार्ज सारा निकल जाए और 15 मिनट के लिए हमने इसको भिग होया है और हमने अपने चावल भिग हो द अधरिये हैं और उससी के साथ हमने बेरियाने में डालने के लिए है ज्युप होग सिक्टी के निकल लिया है तमैटो में ग्रीन चिली के गडिया को हमने इसके मबादम करें बिचम पेस्ट बना लेंगे, यह बहुत ही अच्छा टेस्ट लाती है, आप जरूर ट्राइ कीजिएगा, देखी फैंस, हमने जो सौफ, अद्रक और लहसन का पेस्ट रेडी कर लिया है, और इधर हमारी है यह गरम मसाले, जिसमें मैंने कुछ गरम मसाले लिया है, और ब्लैक पेपर ग्रीनी लाइश्ट्री, लॉंग, जीरा, स्पाइसी सभी हमने इसमें लिया है, और आफ्टर 15 मिनट स्टेकी फ्रेंट्स, हमने बिर्यानी को कुछ समान तयार किया, इतने ही हमारी यह जो बिर्यानी का अखनी है, हमारी जो बिल्कुल अच्छे से कुख हो चुकी है, और प तुकेगा नहीं, और आप इसको बिर्यानी में ही यूज करेगा इस पानी को, तो हमारा तो यह जो ड्राइव अच्छे से हो चुका है, और हमने यह निकाल लिया है, और इसमें जो हमारे यह प्यास थी, उनको हम यूज करेंगे, मैश कर लिया है, जो लसन है वो हमने फैक और यह बी, आप यह हमें यूज नहीं करना है, और हमने उसी बरतन को वोश करके हमने ओयल अच्छे से गरम किया, और इसमें हमें अब डालने हैं अपने अनियन, और अनियन को अच्छे से गॉल्डन ब्राउन करना है, इसमें हमारे जो अनियन हैं अच्छे से गॉल्डन ब और जल्दी से अब हम इनको निकाल लेते हैं नहीं तो यह ज्यादा बिल्कुल ब्लैक हो जाएंगी और विख नगेन के निकालन उसके अब हम इसी के साथ अब हम इसमें एड करेंगे अपने टमैटोज, ऑन्यटो, अजिव के studying ऱते ही तो यह तना है आप चाहें तो डाल सकते हैं या नहीं, मैंने आपे वन लिया है और चोटा और यह मैंने कुछ ग्रीन चिलीज लिये और इसी के साथ हमने जो अनियन मैश की थी अखनी से निकाल कर वो भी हमने इसमें एड की है और अच्छे से हमें यह जो मसाला है इसी में हम एड करेंगे सॉल्ट और उसके पाद इसको अच्छे से हम तो तीन मिलट के लिए अच्छे से भूनेंगे सॉल्ट डालने से यहां पर अच्छे से गल जाएंगे और इसी के साथ हम यहां पर अपने जो मटन के अखनी तयार के थी वो भी हम इसी में ही डाल देंगे और तीन से चार मिनट अच्छे से इसको घूनेंगे देखे फैंड तीन से चार मिनट के पाद हमारा जो अच्छे से बिल्कुल हमारा जो गोश्ट है वो अच्छे से भून चुका है इसके मसालों के साथ हमें अखनी बनाते वे नमक का यूज है तो इसले चावल लेए हैं उसी का डबल हमें यहाँ पर वाटर का यूज करना है जैसे हमने वन वाल राइज लेए तो हमें टू बाउल वाटर का यूज करना है और अगर हमने टू बाउल राइज ले हैं तो फोर का यूज करना है और देखिए फैंस कुछ टाइम बाद हमारा जो पानी है अगर हलका बोईल होने लगा है और अब हम इसमें चावल एड़ कर देंगे यहां पर बोईल होने के बाद हमें चावल डालना है वह भी हलका सा इससे हमारा जो राइज वो अच्छे से खिलेवे बनेंगे और इसी के साथ हमने यहां पर सॉल्ट भी डाल दिया है आप यहां पर टेस्ट करके सॉल्ट डालना अपने टेस्ट के अकोर्डिंग और बिरिया अब हम यहां पर अपना जो हमारा कलर है उसको डालेंगे कलर को हमने बिल्कुल वान पिंच कलर लिया है और हलका सा वाटर मिक्स करके हमने इसमें दो टेबल स्पून के करीब डाला है और इसी के सार्ड जो हमने अपने अनियन को फ्राइ करके निकाला था उसमें हम डाल देंगे सभी जो अनियन है वो अच्छे से ड्राइज भी हो चुकी है और इजे की फ्रेंट्स हमारे जो वियानी है वो अच्छे से खुक हो चुकी है और कैसी लगए आपको मेरी रेसीपी वो कमेंट करके जरूर हमें बताओ जिससे कि हमारी होसला अफिसाई हो और इडी की फेंट्स अगर मेरी वीडियो आपको उच्छी लगे तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि मेरी बरियानी रेसिपी आपको कैसी लगी है इडी की फेंट्स अब हम इसको ढखकर पांच मिनट के रख देंगे जिससे कि हमारी सभी जो अनियान सब अच्छे से हमारी जो इसमें खुश्रबू है और मुस्ट सभी मिक्स हो जाएं और ढख देंगे इसको और हमारी बिर्यानी बिल्कुल रेडी है अगर मेरी वीडियो आपको अच्छे लगे तो लाइक करें सब्सक्राइब करें बाइ गाइस टेक केर